Hello class 12 students, मैं विशाल गुप्ता आपका टीचर। इस वीडियो में मैं आपको हमारा जो accounts का चैप्टर चल रहा है accountingforpaetnership fundamentals का, उसका प्रैक्टिकल प्रॉब्लम नंबर 60, 61 एंड 62 करवाने जा रहा हूँ from the book of tsgrewal। Students, ये इस सेशन की मेरी ट्वेंटी एट्थ वीडियो है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं sixtieth question, six zero sixtieth question. मैं इससे पहले कि आपको क्वेश्चन करवाऊं, एक बार आपको याद दिला देना चाहता हूं कि यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। तो चलिए हम क्वेश्चन करते हैं start. 6060, profit earned by the partnership firm for the year ended 31 March 2022 were distributed equally between the partners Pankaj and Anu without charging interest on drawing. Interest due on drawings was Pankaj एक हज़ार, तीन हज़ार और अनु एक हज़ार। Pass the necessary adjustment entry. तो चलिए इसका हम करते हैं अभी क्वेश्चन। आपको पता है कि हमें एंट्री पास करनी है। एक तो जर्नल का फॉर्मेट हमें ऊपर बना के रख लेना है, ठीक है जी। ये जर्नल का फॉर्मेट हम पहले बना के रख लेते हैं, जैसे कि हमेशा करते आ रहे हैं। बाकी हमें करना है पहले एडजस्टमेंट टेबल नीचे बनाना है, उसका भी कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। दो पार्टनर्स है ना उसके, तो तीन कॉलम बनेंगे अमाउंट के लिए। एक टोटल का कॉलम बन जाएगा, ठीक है जी, और ये डेबिट क्रेडिट का। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, एडजस्टमेंट टेबल। क्या लिखेंगे, एडजस्टमेंट टेबल। ये आएगा पर्टिकुलर्स, ये डेबिट ऑब्लिक क्रेडिट, ये आएगा पहला, उसका नाम है पंकज और उसके बाद अनु, ठीक है स्टूडेंट्स। तो इसका क्या आ जाएगा, अब इसको क्या करेंगे हम लिख देंगे यहाँ पे टोटल। क्या लिखेंगे यहाँ पे, टोटल। तो आईओडी क्या करना है, लगाना रहता है, तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग तो डेबिट होता है, interest on drawings partners capital account को क्या करना था, डेबिट करना रह गया है, वो है 3000 और 1000 और ये 4000 बन गया। अब उतना प्रॉफिट उनको देना भी है, प्रॉफिट टू बी क्रेडिटेड, तो इक्वली कह रहा है वो, तो इक्वली मतलब 2000 ईच आ जाएगा, ये 4000 हो गया ना। तो अब यहाँ पे क्या लिखेंगे, नेट इफेक्ट। नेट इफेक्ट क्या लिखेंगे, 1000 रुपया डेबिट हो जाएगा और यहाँ पे भी 1000 रुपया इसको क्रेडिट हो गया। तो क्या आएगा, पंकज कैपिटल अकाउंट डेबिट 1000 से और अनुज कैपिटल अकाउंट क्रेडिट 1000 से। ये आप जर्नल एंट्री करनी है आपको। तो यहाँ मैं लिखूंगा डेट, यहाँ particulars, ledger folio, debit credit, rupees rupees, ठीक है, ये जर्नल आ गया। ओके जी, चलिए तो यहाँ पे हम लिखेंगे Pankaj, Pankaj capital account debited to Anuj capital account हज़ार रुपया। ठीक है जी, तो यहाँ पे आ जाएगा बीइंग एडजस्टमेंट एंट्री पास्ट। ठीक है स्टूडेंट्स, चलिए ये आपका हो गया। ओके जी, तो चलिए अब हम क्या करते हैं, 61 क्वेश्चन मैं आपको कराता हूँ। 61 क्वेश्चन में हमें क्या करना है, उसकी स्टेटमेंट पढ़े हैं आप अभी नहीं, चलो मैं आपके स्टेटमेंट पढ़ के बताता हूँ। तो स्टेटमेंट में वो क्या कह रहा है कि Ram Mohan and Sohan were partners sharing profits in the ratio of two is to one is to one. Ram withdrew 3000 every month and Mohan withdrew 4000 every month. Interest on drawing 6% per annum was charge, लगा दिया हुआ है। Whereas the partnership deed was silent about interest on drawing, तो इसका मतलब इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग लगना नहीं था, आपने लगा दिया है, चार्ज कर दिया है, तो आपने उसको डेबिट कर दिया हुआ है, तो आपको उसको क्या करना पड़ेगा, क्रेडिट करना पड़ेगा और उतना प्रॉफिट डेबिट करना पड़ेगा। तो चलिए उसकी, उसने फिर वही बोला कि नेसेसरी एडजस्टमेंट एंट्री पास करिए सेलर की, तो मैं आपको बताता हूँ कैसे करना। ऊपर तो हमें फिर वही जर्नल का फॉर्मेट बना के रखना पड़ेगा। ठीक है स्टूडेंट्स, जर्नल का फॉर्मेट का वो बना के रख लीजिए, जगह छोड़ दो जर्नल के लिए। ओके जी, तो ये आ गया आपका जर्नल का, ठीक है, ये जर्नल का। उसके बाद क्या आएगा आपका, यहाँ पे हमें एडजस्टमेंट टेबल बनाना है, एडजस्टमेंट टेबल। ठीक है जी, कितने पार्टनर हैं, तीन पार्टनर हैं, तो चार अकाउंट बनेंगे, चार कॉलम बनेंगे ना उसके अमाउंट के, दो तीन चार, ये उसका डेबिट क्रेडिट का। तो चलिए अब हम इसको करते हैं आगे एडजस्टमेंट टेबल। यहाँ पहले लिख लेते हैं एडजस्टमेंट टेबल, ये आ जाएगा पर्टिकुलर्स, डेबिट ऑब्लिक क्रेडिट। ठीक है जी, नाम क्या है, राम मोहन एंड सोहन। 61 क्वेश्चन में नाम है राम मोहन एंड सोहन टोटल। ठीक है, तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स क्रेडिट हो जाएगा। तो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग किस किस की ड्राइंग है यहाँ पे, तीनों पार्टनर की नहीं है, वो है राम की और मोहन की। तो पहले आईओडी यहाँ कैलकुलेट कर लें हम। आईओडी कैसे कैलकुलेट करेंगे, राम का, राम का कितना है बेटे, 3000 कितना है पर मंथ, एवरी मंथ, तो 3000 तो 36,000 हो जाएगा, इंटू रेट क्या है छः बटे सौ इंटू छः बटे बारह, ठीक है जी। तो ये छः बटे बारह ही आएगा ना, क्योंकि टाइम पीरियड कंफर्म नहीं है हमें, टाइम पीरियड कंफर्म नहीं है तो इसलिए छः बटे बारह ही आएगा। तो ये आ गया इसका। और दूसरा किसका कैलकुलेट करना है आपको, राम के साथ मोहन का। मोहन के कितनी ड्राइंग है, मोहन की ड्राइंग है चार हज़ार, तो फोर्टी एट थाउजेंड आ गया इंटू छः बटे सौ, बारह सौ अड़तालीस इंटू अगेन छः बटे बारह, क्योंकि पीरियड कंफर्म नहीं है, पीरियड नहीं पता तो एवरेज मंथ्स लगाते हैं हम। चलिए ठीक है। और सोहन की ड्राइंग है ही नहीं है, तो इसका मतलब छत्तीस हज़ार का छः परसेंट बटे दो कर लो, छः बटे बारह का, ये आ जाएगा दस सौ अस्सी, ठीक है जी। और दूसरा अड़तालीस हज़ार का छः परसेंट इंटू छः बटे बारह, ये आ जाएगा चौदह सौ चालीस, ठीक है जी। और ये आ जाएगा दस सौ अस्सी करके आ गया टू फाइव टू ज़ीरो, कितना आ जाएगा टू फाइव टू ज़ीरो। तो चलो इसको अब हम यहाँ पे लिख लेते हैं। राम के खाते में दस सौ अस्सी, मोहन के खाते में चौदह सौ चालीस एंड टू फाइव टू ज़ीरो आ जाएगा। और इसमें हमें क्या करना है पड़ेगा, प्रॉफिट टू बी डेबिटेड, उतना प्रॉफिट हमें डेबिट भी करना है। और प्रॉफिट कितना डेबिट करना है, उनकी रेशो क्या है हमारे पास, two is to one is to one, two is to one is to one, तो डिवाइडेड बाय चार करके आ जाएगा सिक्स थर्टी। इसका कितना आ गया सिक्स थर्टी, दूसरे का भी सिक्स थर्टी, और इसका इंटू टू करके आ जाएगा वन टू सिक्स ज़ीरो, ठीक है जी। तो यहाँ पे हमें लिखना पड़ेगा नेट इफेक्ट, नेट इफेक्ट तो इसका मतलब बारह सौ साठ डेबिट है और क्रेडिट कितना है, और ये आ जाएगा एक सौ अस्सी डेबिट में। राम देखो आंसर में देखो राम क्या है, डेबिट करा हुआ है एक सौ अस्सी से, वेरी गुड। और उसके इस बाद चौदह सौ चालीस में से छः सौ तीस आप माइनस करोगे तो आठ सौ दस, आठ सौ दस मोहन को क्या करना है हमें क्रेडिट, आठ सौ दस मोहन को क्या करना है क्रेडिट, और छः सौ तीस डेबिट करना है सोहन को, सोहन डेबिट किया ना उसने भी, ठीक है स्टूडेंट्स। चलिए तो ये आपका नेट इफेक्ट आ गया। अब इसकी हमें जर्नल एंट्री कर लेनी है, ठीक है। ये आ जाएगा जर्नल, जर्नल में क्या करना है, डेट आ जाएगी और ये आ जाएगा पर्टिकुलर्स आ जाएगा, लेजर फोलियो डेबिट क्रेडिट, ठीक है जी। यहाँ पे आ जाएगा आपका Ram's capital account debited to Mohan's capital account to Sohan's capital account, तो being adjustment entry passed, being adjustment entry passed, ठीक है। तो राम को बनने सोहन को हमें क्रेडिट किसको करना है, सोहन को भी डेबिट करना है ना, तो यहाँ पे लिख देंगे Sohan's, Sohan capital account debit to credit Mohan को करना था, मोहन, ठीक है, क्रेडिट किसको करना है, मोहन को, ये कर देंगे 810 से, ओके। और इसको करना है राम को क्या करना है एक सौ अस्सी रुपये से, और सोहन को छः सौ तीस रुपये से, एक सौ अस्सी छः सौ तीस दोनों हो गए डेबिट। ये राम भी डेबिट हो गया और सोहन भी डेबिट हो गया, ठीक है स्टूडेंट्स। राम और सोहन को हमने क्या कर देना है, डेबिट कर देना है, और मोहन को क्या कर देना है, क्रेडिट कर देना है, ठीक है। ये क्वेश्चन करना था हमें स्टूडेंट्स। ये देखिए इसमें हमें क्या है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग चार्ज नहीं करना था, आपने चार्ज कर दिया था तो वो तो डेबिट कर दिया था, इसके क्रेडिट करके इसको क्लोज कर देंगे, टोटल आ गया, क्योंकि सोहन का कोई ड्राइंग नहीं है। लेकिन जब हम प्रॉफिट रिवर्स करेंगे, डेबिट करेंगे, तो ये तीनों में उनकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में आएगा। तो उसके हिसाब से राम को भी डेबिट हो रहा है और सोहन को भी डेबिट हो रहा है, और क्रेडिट किसको हो रहा है, क्रेडिट मोहन को हो रहा है। यहाँ से मेरे से थोड़ा सा लिखने में गड़बड़ हो गई है, अदरवाइज क्वेश्चन में कोई दिक्कत नहीं है। राम का कैपिटल अकाउंट डेबिट, सोहन का कैपिटल अकाउंट डेबिट, ठीक है जी, सोहन का capital account debit to Mohan's capital, okay जी, ठीक है, समझ आ गया। अगर आपको दिक्कत आ रही है तो मैं दोबारा यहाँ पे लिख देता हूँ और करके एक ही एंट्री है, राम्स कैपिटल अकाउंट डेबिट, ठीक है, Sohan's capital account debit to Mohan's capital account. बेटे यहाँ पे सिर्फ ओवरराइट हो गया था और कोई वजह नहीं है इसका दूसरी बार एंट्री करने की, इसको लिखो या इसको लिखो, वो थोड़ा ओवरराइट हो गया था, इसकी वजह से मैं ये करके दे रहा हूँ, हालाँकि एंट्री में कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है जी, ओके। तो चलें आगे, ओके जी। अब हम आगे बात करेंगे अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है हमें, सिक्सटी सेकंड क्वेश्चन। तो चलिए मैं एक बार स्टेटमेंट आपको पढ़ के देता हूँ। स्टेटमेंट है सिक्सटी सेकंड क्वेश्चन की। इसमें स्टेटमेंट में क्या लिखा हुआ है, Meeta and Usha are partners in a firm sharing profits in the ratio of two is to three. Their capital account as on एक अप्रैल दो हज़ार पंद्रह showed balances of एक लाख चालीस हज़ार एंड एक लाख बीस हज़ार respectively. The drawings of Meeta and Usha during the year दो हज़ार पंद्रह सोलह were बत्तीस हज़ार एंड चौबीस हज़ार respectively. Both the amounts are withdrawn on first Jan दो हज़ार सोलह। It was subsequently found that, ठीक है जी, तो एक अप्रैल का कैपिटल है, subsequently find that the following items had been omitted while preparing the final accounts of the year ended इकतीस मार्च दो हज़ार सोलह। इंटरेस्ट आपने नहीं दिया हुआ, ओमिट कर दिया ना, मतलब भूल गए हो, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग भी नहीं दिया, कमीशन भी नहीं दिया।
Show your working clearly and pass a rectifying entry. तो चलिए हमें रेक्टिफाइंग एंट्री भी पास करनी है और वर्किंग भी शो करनी है। वर्किंग तो हम वैसे भी शो कर ही रहे हैं, तो इस बार वो वाले क्वेश्चन में वर्किंग के भी वो मार्क्स देगा, ठीक है। तो पहले जर्नल का फॉर्मेट बना लेते हैं, एक एंट्री का वो जगह छोड़ देते हैं हम, ठीक है जी। ओके, ये हमने जगह छोड़ दी उसकी जर्नल एंट्री की। अब हमें वर्किंग नोट बनाना है, नेचुरली एडजस्टमेंट टेबल बनाना है। एडजस्टमेंट टेबल कितने पार्टनर हैं बेटे? एडजस्टमेंट टेबल के कितने पार्टनर हैं? एक, दो और तीन कॉलम बनेंगे अमाउंट के लिए। फिर तो एक, दो, तीन और ये डेबिट और क्रेडिट, ठीक है। तो ये आ जाएगा एडजस्टमेंट टेबल, ये आ जाएगा पर्टिकुलर्स डेबिट क्रेडिट। तो नाम क्या है इनके? Meeta and Usha, Meeta and Usha. ये क्या है? टोटल। और यहाँ पे क्या आएगा आपको, पहले I interest on capital credit करना ना, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, वो उनकी कैपिटल को आपने क्रेडिट करना कितना है? छः परसेंट। तो चौदह सिक्स चौरासी एट्टी फोर हंड्रेड ये आ गया। और दूसरा कितना आ गया? छः परसेंट, बारह सौ बहत्तर सौ, बहत्तर सौ ये आ गया। और ये बन गया पंद्रह हज़ार छः सौ। और साथ में कमीशन भी देनी है, कमीशन भी दे दो। कमीशन किसको देनी है? क्रेडिट करनी है मीता को। किसको क्रेडिट करनी है आपको? मीता को। और आठ हज़ार पूरे साल की है, तो ये आठ हज़ार बन गया। अब यहाँ पे हम लिखेंगे टोटल क्रेडिट, ये आ जाएगा आपका टोटल क्रेडिट, ये आ गया सोलह हज़ार चार सौ, ये बहत्तर सौ और ये तेईस हज़ार छः सौ। अब आपको क्या करना है, इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग डेबिट करना है। और वो कैसे, कैसे कैलकुलेट करेंगे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, बताओ मेरे को। किन किन पार्टनर का है? दोनों पार्टनर का है। कितनी ड्राइंग है उनकी? बत्तीस हज़ार और चौबीस हज़ार। तो पीरियड नहीं गिवन हमें, तो यहाँ पे आई ओ डी पहले कैलकुलेट कर लो, किसका? मीता का और उषा का। और मीता की ड्राइंग कितनी है? बत्तीस हज़ार। और ये कितनी है? चौबीस हज़ार। छः परसेंट इंटू छः बटे बारह इंटू छः परसेंट इंटू छः बटे बारह, ठीक है। बत्तीस हज़ार इंटू बत्तीस हज़ार इंटू छः परसेंट बटे दो करके आ जाएगा। ड्यूरिंग द ईयर है ना, हम्म, छः परसेंट है। तो ये बत्तीस हज़ार उसकी ड्राइंग है ना, बत्तीस हज़ार, बत्तीस हज़ार का छः परसेंट बटे दो, उसने कब का है, एक जनवरी को लिया, सॉरी एक जनवरी को, ओहो ड्राइंग कब लिया, एक जनवरी को दोनों ने, तो फिर यहाँ तो तीन मंथ का ही आएगा ना, यहाँ पे फिर तीन मंथ का ही आएगा। ओके, तो आ जाएगा आपका बत्तीस हज़ार, मैं वो डेट देख रहा था, डेट तो वो गिवन है, इंटू तीन बटे बारह करके ये आ जाएगा चार सौ अस्सी, ये आ जाएगा चार सौ अस्सी और चौबीस हज़ार का छः परसेंट इंटू तीन बटे बारह करके आ जाएगा तीन सौ साठ। स्टूडेंट्स हमें जो ड्राइंग गिवन है क्वेश्चन में, यदि आप ध्यान से देखो, मैं वही ढूंढ रहा था कि एक जैन दो हज़ार सोलह का सिक्स मंथ का नहीं लगेगा, इसमें एक जनवरी से लेके इकतीस मार्च तक तीन महीने होते हैं, उसका लगेगा ड्राइंग का इंटरेस्ट, और ये आएगा चार सौ अस्सी तीन सौ साठ, ठीक है, ये आ जाएगा चार सौ अस्सी जमा तीन सौ साठ, ये आ जाएगा आठ सौ चालीस, और ये आ जाएगा प्रॉफिट टू बी डेबिटेड। अब तेईस छः सौ में से ये माइनस कर दो, तेईस छः सौ में से आठ सौ चालीस माइनस कर दो, तेईस छः सौ में से आठ सौ चालीस माइनस कर दिए तो ये बन जाएगा बाईस हज़ार सात सौ साठ। तो बाईस हज़ार सात सौ साठ को उनकी क्या रेशियो है दोनों की, दो बाय तीन में हमने उनको बांट देना, बटे पाँच इंटू दो, ये आ जाएगा नाइन वन ज़ीरो फोर, ठीक है, और दूसरा आ जाएगा बाईस सात सौ साठ, बाईस हज़ार सात सौ साठ इंटू तीन बटे पाँच, ये आ जाएगा तेरह हज़ार छः सौ छप्पन। तो ये बन जाएगा टोटल डेबिट, ये बन जाएगा टोटल डेबिट। टोटल डेबिट में ये आ जाएगा चार आठ पाँच नौ, ये आ जाएगा छः पाँच ग्यारह एक नौ ज़ीरो चार एक चौदह ज़ीरो सोलह, ये आ गया तेईस हज़ार छः सौ। तो यहाँ पे हम निकालेंगे अब नेट इफेक्ट, ठीक है, और वो सोलह चार सौ में से इसको माइनस कर दो, सोलह हज़ार चार सौ में से हमने नाइन फाइव एट फोर माइनस कर दिया तो आ गया सिक्स एट वन सिक्स। ये क्या हो गया क्रेडिट। मीता को देखो क्रेडिट करा है उसने, यस मीता को क्रेडिट है सिक्स एट वन सिक्स है। अब इस बहत्तर हज़ार में से ये माइनस कर दो, चौदह जीरो सोलह में बहत्तर सौ माइनस कर दो तो ये कितना आ गया सिक्स एट वन सिक्स, ये डेबिट आ जाएगा। तो एक पार्ट को डेबिट करना है और दूसरे को क्रेडिट करना है। ओके जी, तो ये आ जाएगा, यहाँ पे लिखोगे जर्नल, ये आ जाएगा डेट, ये आएगा particulars, ledger folio, debit rupees, credit rupees, ठीक है जी। तो यहाँ पे डेबिट किसको करना है, उषा के कैपिटल अकाउंट को, Usha's capital account debited to Meeta's capital account being adjustment एंट्री पास्ट कितने की? सिक्स एट वन सिक्स की, सिक्स एट वन सिक्स की। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इसी के साथ ये तीनों क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। आई होप कि आपको अच्छी तरह समझ आ गए होंगे। मैं वीडियो भी यहीं कंक्लूड करता हूँ। ओके जी, डन।